रन्वीत कपूर और यश्ट की रामायन की फुल पावर कास्टिंग चालू है हर दिन इस फिल्म से किसी बड़े सूपरस्टार का नाम जुड़ता ही जा रहा है फिल्म से बाहर आती ये खबरे बता रही है कि रामायन के एक एक रोल के खिर्दारों को निभाने के लिए नितिश दिवारी ने जी जान लगा दी है लेकिन अब जो खबर आप सुनने वाले हैं वो आपको खुश और एकसाइट तो करेगी ही लेकिन एक बड़ा जटका भी देगी हालगी में एक लेटिस खबर आई थी कि फिल्म में राजा दश्रत के रोल में अमिता बच्चन असर आ सकते हैं रिपोर्ट्स में ऐसा दावा किया जा रहा है कि रामायन में इस रोल के लिए अमिता बच्चन को अप्रोच किया गया है मगर अब फिल्म से जड़े एक लोस सोर्स ने इटाइम्स को बताया है कि इस फिल्म में बिग भी नहीं बलकि अरुन गोविल राजा दश्रत की भूमी का निभातेग पर दिखाई दे सकते हैं जीहां मिली चानकारी के मताबिक रामानन सागर की रामायन में राम की भूमी का निभा चुके अरुन गोविल भी अब नितेश दिवारी की फिल्म का हिस्सा बन सकते हैं रनबीर कपूर के साथ अब टीवी के राम भी काम करते एक पे नसरा सकते हैं अगर ये खबरे सब्सावित होती है तो अरुन गोविल का रामाइन का हिस्सा बनना दर्शुकों के लिए किसी अच्छी खबर से कम साबित नहीं होने वाला है लेकिन बिग भी फिल्म में नजर नहीं आएंगे ये बात फैंस को ज़रूर निराश कर रही है ऐसे में फैंस का कहना है कि अमिता बच्चन को फिल्म में किसी और रोल के लिए अप्रोच किया जाना चाहिए इतना ही नहीं रनवीर कपूर के लुग को लेकर भी काफी दिनों से अलग अलग तरहा की खबरे सामने आ रही थी अब माना जा रहा है कि रनवीर कपूर सिम्पल लुग के साथ भगवान राम का किरदार निभाएंगे उन्हें जादा भारी भरकम नहीं दिखाया जाएगा खबरों की माशने तो नितेश दिवारी ने उन्हें सिम्पल और नेचुरल लुग करने को कहा है नितेश दिवारी की रामायन को लेकर हालकी में खबर आई थी कि सुर्प मखा का किरदार अक्टरस रकूल प्रीट में भाती नाज़र आएंगी वहीं लारा दत्ता को केकई के किरदार के लिए चुना गया है और सनी दियोल को हनुमान की भूमिका के लिए फॉइनल कर दिया गया है आप लोग रनबीर कपूर के इस रामायन की कास्ट में और किन किन स्टार्स को देखना चौहेंगे कॉमेंट सेक्शन में बताना हमें बिल्कुल ना भूलिएगा बॉलिवूड की लेटेस न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं